असलाम अलेकुम आज मैं आपको बताऊंगी के चिकन शामी कैसे बिनाए जाती है उसके लिए मुझे इंग्रीडियन्स चाहिए है अब मैं अधिक के लिए तो बड़े मक चेने की दाली उसके रही हो इसे मैं आदे किंडी के लिए बेले फिक हो दिया था अब मैंने इसका पानी फैंक दिया है आदे किलो चिकन एट कर दे हो मैं इसमें थोड़ा सा परी कुटावा हरा धनिया चाहर अधत हरी मिर्च एक बड़े साइस का टमाटर वन टी स्पून इसमें गरम मसाला हाफ टी स्पून काली मिर्च एंड फुल टेबल स्पून जीरा जीरा वन टेबल स्पून इसमें रच्छी पाउडर यूज कर रहे हूं हाफ टेबल स्पून तर्मरिक पाउडर और हस्बे जाई का नमक थोड़ा सा जिंजर अजरत बरीकुटा हुआ चार से पांच रेस्टन के जवे यूज कर रहे हूं दो मीडियम साइस की में इसमें प्यास यूज कर रहे हूं दो इसमें अंडे और एक मग पानी इन सब शीजों को बॉल करने के लिए एक बटन लोंगी मैं इसके अंदर ही भीगी वी चनी की डाल दाल लोंगी सारी प्यास लैसन अध्रक हरी मिर्च और टमाटर अल्सपाइस होट स्पाइस चिकन और एक मग पानी माँश मेरे माँश पाहिए आज मैं अब भीज़ें अध्रक रखने में आजा को अध्रक का अध्राइब कर देंके लोंगी माँश मेंगी ड़्ये तीन मिंट के बाद बैसी ना अध्रक अध्रक हो गया है अब मैं अध्रक के याद्रक मेंने कवर्णी प्रक्णी के रख पूरे आदे गिंटे के बाद चिकन तकरीब बन गल चुके चिकन में अलग कर लोगी यह देखें प्लेट में निकाल लोगी टोटली जो इसमें चिकन में सारा निकाल रही हूँ चिकन में अलग कर लिया है वो गल गया था अब मैं इसका ठुकन लगा के लग दूँगी तब तक पानी भी इसका ड्राय हो जाएगा और दाल भी कर जाएगी लोग फ्लेम पे अब मैं इसको ठंडा होने के लिए रख दूँगी फर्जी भी ठंडा हो जाएगा तो हम इसे इसके चुटी-चुटी पीसे स्कड़ लेंगे पानिया इस तब ड्राय होना शुरू हो गया अब मैं इसके अंदर ये और ये पर एक बार एक बार एक बार एक अटकर लिये थे और ढ़के रख लूगी अब इसमें पोड़ा फोड़ा सापानी है इसका नमक टेस्ट कर लेते हैं इसमें थोड़ा सानमक कर देंगे इसके नदर फोड़ा सानमक कर देंगे कर दो कर दो कर दो कर दो कि पानी तक्रीबन फुष्ट हो गया मैं चुला बन कर दोंगी थोड़ा थोड़ा साइस को मुस्टराइज रख है मैंने तके टिकी बन बनने में इसाली हो जाओ और यहें दॉनन दोनों थंडी है जाएंगे दोनों टिकन को मैं एक बंड़ा कर दूँटी जांसी तर स्वारस में बढ gefदस्ट ऒब अब तो पीस लिया था अब मैं थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लेती जाओंगी और गोल गोल पहले बोल्स बना लूँगी इसकी इस तिककी बना लूँगी मैं इस वी टिककी बना चुकियां और ऐसे बरी बरी में सबने चलसी गोल टिककी बना के रख लूँगी ऐसे मैंने सारी टिककी बना लूँगी बीषक इंडे में टिककी बना चूँए में अलए नमक भी टिककी इसकी सब्सक्राओें डिप कर लोँगी युटे को अच्छे से कारे कोल्या या बारी भारी डिप ड़मा पहल में टीकी दो हो इसे कोलो में एसब टिकक्य को hosts डिक्स दोग होगी बडिसके एडिस विए बाद है बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने से कुकिंग होल में डाल कर दिया था अब में इसकी साइड बदल दोंगी लाई ब्रॉण तक्रीम अबार ने हमें से बदल देंगें लो-क्लेम पे मैंने लाई ब्रॉण कर दो गए इस पना यह जलती नहीं और साथ साथ इसका ख्याल रखना है अपने कि नीचे से जले नहीं पहले मैंने इसकी साइड चेंज परड़ी थी यह देखे मैंने आगें चेंज परड़ी है दुसरी साइड से भी लाइब ब्राउन कलर हो गया उसका यह देखें तकरीबन दोनों साइड से इची तरह बन चुक है है अब इस के लिचे फ्लेम बन पर दोंगी और रुशामी टिकी बन के तयार है इसकी फ्लेम मैंने बन पर दोंगी यह मैं निकाल लेती हूँ यह साइ टिकिया मैं निकाल दोंगी प्लेट मैंने प्रिश्य पेपर बिचा लिया है इसमें बाकी गुपी मर्जस्ब हो जाएगा शामी रेज़ी बन के त्यार है इसकी मैंने आज आपको इसी रेज़ी बिताई आप इसे ट्राय करें आपको पसंद आएगी आप इसे प्लॉव के साथ नान के साथ रोटी के साथ और किसी गैस्ट को देने के लिए भी यूज कर सकते हैं आपके साथ रायता प्याच मेरे वीडियो पसंद आया तो से लाइक करें, इसे शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू फॉर वचिंग